हालो स्टुजन्ट आम साथी शहा फ्रम्श द्धायन्स चुट्ट तर आपन आज स्टार्ट करना रहा है अपले एक्सराइज नंबर 8.3 स्टार्ट करें आपले एक्सराइज नंबर 8.3 प्रफस्केशन काया है वीच आफ दर फॉलईंग इस दे क्यूब आफ दी ही ङूट पीज फ सिनंट रॉड नमबर आये टाइज इनंथर फिप्रलेय多र 15th odd number कुटला है तर 36 नंतर 1st odd number काया है 37 बरोबर 37 नंतर 39 41 43 मह्यास आपन count करत बसना रहे का 50 till 15th खुब टाइम जाना रहे तर 13 अपने कड़े एक छोड़ते सट्री का है सोलुशन स्टाइब करें आपन 15th odd number आफ्टर 36 दो फिर्स्ट और नंबर इस 36 प्लस 1 37 फिर्स्ट और नंबर काया है 37 अतर दोन कौंजी किट यू और नंबर मरे दिफ्रेंस किती हासते है 2 मैंजे कदी ही आपन कौंजी किट वेन नंबर आउड नंबर जर कराया चा सेल तर तर दिफ्रेंस टू चासते करन एक नंबर सुड़न एक नंबर आउड नंबर आसते है the difference between two consecutive odd number consecutive मंझे एका नंतर एक, मंझे 1 नंतर 3, 3-1, 2, 3 नंतर 5, 5-3, 2 दोगां चो difference, दोन consecutive odd number माले difference किती तास तर 2 चो the difference between the 2 consecutive odd number is 2 दोन consecutive नंबर माला difference किती तास ता 2 तास ता after 36 equal to first odd number का है अपले 37 plus consecutive odd numbers difference किती 2 multiply by 14 14 का तर first odd number अपना already गेत लेला है 37 14 plus 1 15 इतना multiply by 14 के ले 37 plus 28 65 तर अपलेला में आला 15th odd number after 36 किती 65 अथा अपलेला का लेचे 65 चा क्यूब का लेचे cube मनजे 65 इंटो 65 इंटो 65 अथा बगा 5 चा क्यूब मनजे 125 unit मदे 5 चेना रहे तर तुम्ही option भगो शकता unit मदे 5 फक्त थर्ड नंबर चा option ला है मनों 3rd is the answer तुम्हाला काडात बसेची गरज नहीं है तुम्ही इतना छोड़े छोड़े ट्रिको आपरा मग तुम्हाला easy हुई अपन काडू शकतो 65 इंटो 65 65 करू शकतो अपन easily काडू शकतो अपन इतना तुम्हाला टाइम वाच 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 वाचे सपोस्पोस दोन option मदे स्तिल 3 यानी 4 मदे जर unit मदे 5 हसलास थर्ड अपनला काडा वस लगलास थर्ड इतना बेस्ट थिंग काया है option मदे एकत option ला 5 हाई unit मदे तर directly अपन option 3 is a right answer सांगू शकतो नहीं तर तुम्ही 65 cube of a numbers ट्रिक ही मी शिको लेला है तिर ट्रिक तुम्ही जाउन बगा इंट्रॉक्शन पार्ट मदे आ है तिर ट्रिक के अनुसार तुम्ही easily cube पन काडू शकता तर अपन ट्रिक यूज केलो third option is a right answer तर ये बगून गया आपन बगूया next question ओके श्रोन तर बगूया आपना next second question काया है Harba has some blankets with him the cost of a blanket is twice the number of a blanket if he has a blanket worth rupees 4608 4608 rupees how many blankets does he have तर question नीट समझून गया Harba has some blankets with him ति number of blankets आये ति किती है तो अपलेला माहिती ने तर आपन कंसर्डर करो ये number of blankets is x बरोबर number of blankets आपन कंसर्डर करो ये x आया amount the cost of a blanket is a choice of a number of blanket number of blanket x cost of blanket मनजे ते cost किती रुपईला है मनजे ते blanket सा पैशे किती रुपीज आ नीविकाद गे इतला तर ते twice जोड़ पन अस्तिल suppose one two blanket अस्तिल तर ते जा cost का असना रहे two to the four मनजे ते जा twice असना रहे suppose three blanket अस्तिल तर cost असना रहे six रुपीज तर cost of मनजे ते एका blanket ची किम मन जानी तर two x आपन गेतलो अट आपने ला काय काड़ा चे number of blanket काड़ा चे number of blanket काड़ा तेनी cost blanket चे cost दिले ओल्रेड़ी किती four six four six zero eight हे काया हे cost दिले number of blanket किती है तपने लाम हाईतने ते काड़ा चे तर बगा cost किती है cost of one blanket two x number of blankets किती है तपने लाम हाईतने नहीं ते काड़ा चे तर ते जाले x करना आपन कुटले ही अमोंट तसस काड़तो सपोज अपला कड़ो धा ब्लांकेट आहेत तर एका ब्लांकेट ची किम्मस सपोज आपन धरुया 100 रुपीज है तर किती मी मनले 100 इंटो 100 करतो तर क्या होता है 1000 रुपीज तर तसस इता पन मी मल्टिप्लाए ते सिचुएशन सा मल्टिप्लिकेशन मनझे ते एक्वेशन मदे रुपा अंतर केले जने करून आपनेला इजी होना रहे तुम्ही आशे जर कोश्यन असतील तर तुम्ही मनातले मनात जर क्याल्कुलेशन खेला सपोस्ट 10 रुपीज अब तो भी कॉस्ट बकड़ा मने तुम्हाल लक्षा तील कसा आपन ते जर क्याल्कुलेशन करो शक्तो तर इतका होना रहे बगाद देर्फोर 2x2 इक्वेशन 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 का करण ही जो मदे मल्टिप्लिकेशन आए x2 इक्वेशन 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 इक्वेश 0 4 स्क्वेरूट स्क्वेरूट कालाच इजी टेक्निक में आल्रेडी तुमारा शिक्को लेले होते हैं युनिट मदे 4 आहे मंझे आइधर तुम्चा आंसर 8 असु शकते हैं और 2 असु शकते हैं आणि तेजा आधीचा 23 चा आधीचा परफेक्ट स्क्वेर काया है 16 करन 5 चा परफेक्ट स्क्वेर आहे 25 तर 23 चा आधीचा परफेक्ट स्क्वेर काया है 16 मंझे 4 मंझे एक तरह अपला आंसर 48 असना रहे और 42 असना रहे तरह ते कासा फाइन डॉट करना रहे 4 तो नेक्स नमबर 5 4 फाइज है 20 23 20 पेक्षा ग्रेटर आहे मंज़े जे बिग नमबर आहे ते आंसर आहे मंज़े 48 इज़ आंसर मग ऑप्शन 2 काया है अपला करेक्ट आंसर है खुप एजी कोशन होता फक्त तुम्ही मीनिंग वे वस्ते समझन गेतला आणि हेज़ ट्रिक शिकून गेता स्क्वेर रूट आणि क्यूब रूट च तर तुम्हाला खुप एजी होना रहे तुम्ही इंट्रोड़क्शन पार्ट मदे बगा ने तर तेजा पेक्षा ही डिटेल मदे वेधिक मैस चा लेवल्स मदे मी अल्रेडी स्क्वेर रूट रहनी क्यूब रूट शिकूल रहे तुम्ही तेही वीडियो बगुशकता जैने करूं तुम्ही एक कंसेप्लीयर होना रहे अनि डिस्क्रिप्शन मदे तेजा लिंक दिलेला है अनि जलिटु मिशी स्क्रिप्शन में रगजा जाए श प्रोबलम रहे से, तर माच आ आप algunas आख से, इस दो कमाला बढ में दिस्ते ते प्लेइलिस्ट वर तुम्हीं क्लिक केला तुम्हा विवस्थित वीडियो दिस्तिल मझे वेधिक मैठ्स लेवल वन लेवल टू आणि ते जब टॉपिक्स तुम्हीं ते ज़त विवस्थित फाइंड आट करूं स्टेडी करो शकता तरे बगुन क्या सेकेंड ला किस्टें तर बगविया अपले नेक्स कॉश्ण काया ही इजी कॉश्ण आ है तो मना काया काया थे फट्ट क्यूब रूट काड़े चे दोनी नमबर चाहा और परत ते ज़े स्क्वेर रोट काड़े चे क्यूब रूट आप वन सेवन तो एक और रड़ी है तो खूब छ है आणि जादी वन आहे वन साथी चा पर्फेक्ट क्यूब काया बनाचा है तर 1728 चा क्यूब रूट काया है तो नांतर क्या काया कश्या क्यूब रूट काड़े चे 13824 ते टीट चा ग्रूपिंग कर या ज़र यूनित मदे फोर असेल तर ते यूनित नमबर फोर ये 24, पुड़ काया करेचे आपनेला, तेज़ स्क्वेर रूट करेचे, 12 प्लस 24, किती एन आरा है, 36, 36 स्क्वेर रूट 6, खूब एजी कोशन होता, आंसर, option 1 is the right answer, तर काई इजी जाला कराना, आपने हैं ट्रिक शिकलो, सपोज ट्रिक शिकलो नासता, तर आपनेला वेल आगला तर लेंदी प्रोसेस वाडलासता, तर तर ट्रिक खूब इंपोर्टन्ट आहे, और है मस्त है, तुम्ही है शिक्कूनस गया, इंट्रॉक्शन पार्ट मदे तर आहे, तच्छा वेतरिक तर आधन मिटेश सांग ते, वेधिक मैस्टे लेवल पगा, तर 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 तुम्सा क्य पेड़ेने च्छे स्पीड वाडना ते बगु ऩया, आपन बगईा, नेक्स स्कॉशन है, तर बगई आपन बगईा, तर न Suzanne ऑकस्षन काया है, और देशन टर बगईा अपन अपला, नक्स स्कॉशन काया है, फोन गनेश क्यान फेस्ट एस प्रिवल कॉंति फेस्टीवल कॉ फोड़स से डिफरेंट होना रहा है करन इत्र every student सो contribution x upon 25 मंजे 25 पार्ट आ है अपना अधी आधी कंसरे करू या let the number of students be x suppose number of student x तर question काया है contribution collected per student was 125th of total number of student total number of students x आ है तर प्रत्यक जन ते टोटल नमबर पार्ट कितिया है ते जो 125th पार्ट मुलान नी काया जाला ते जो 125th पार्ट ते उड़ा contribution मुलान नी केलना है तर student contributed next upon 25th पार्ट तर आपने ला टोटल टीचर नी परत्या 25 रूपीज कांट्रीबीट के ले तर टोटल आमांट किती जाले ले आपने कड़ कड़ कलेक्ट 250 रूपीज तर बगा एका student नी योड़ा पे केला number of student जोड़ा ते ला आपन multipliards करतो करांड सपोज समझा एका class मदे 10 student आहेत प्रत्य कानी 5 रूपीज कांट्रीबीट केला तर आपन काय करतो 5 रूपीज मंजे टोटल किती जाले 50 रूपीज सेम आहे तर आपन multipliards करतो प्लस हे ओड़ा सोड़ून जोड़ा अमौन जाले students ते सोड़ून टीचर नी तेंचत पर 25 रूपीज आड केला है तर टोटल रूपीज जाला है 250 simple equation आता form जाला आता फक्त calculation पाट रहा है आता बगाई ते का होना रहा है x square upon 25 plus 25 equal to 250 एक तरापन 25 नी सगला है ला multiply करो शकतो बरोबर 25 25 कट होता है ता सही करो शकतो एक तरा सही कैलकुलेशन करो शकतो कुटलो तुमाना टेक्निक इजी वाड़ते है ते आता पन करो शकतो अपन यह कैलकुलेशन कराई चाहिए आजुनेक इजी टेक्निक यूज करो शकतो directly आपन काई करी आई ता मदे plus है तरा multiply कराई चाहिए अपन इकड़ माइनस करो शकतो हें डिनॉमिनेटर मदे आहें तरीकड़ काई होना दे नियुमरेटर पकॉस मल्टिप्ला होते है 25 एक डाला x equal to square root of मी आसाच काठ होले करना पेला calculation पार्ट इजी भाइला पाई जे महनो आपन 225 multiply 25 कराई चाह मख परत ते चाहिए square root कराई चाहिए योडा मोठा calculation करणात बसना पेक्षा आसाच थे होले आतर 225 चाहिए square root 15 आहे 25 चाहिए square root 5 75 is the answer तर इजी लिए आपन calculate करू शक्तो नहीं तर परत multiply कराई नहीं तर परत return square root कराई ताइम प्रोसेसिंग जासता होना रहे तर तुम्ही आसे easy easy tricks यूज करद जावा करन्ट जेने करून तुम्च ताइम सेव होना रहे तर option 75 option 2 is the right answer तर आजूने एक स्टूरेंट तर तुम्हाला आशे easy easy tricks बंजे करशे option मदू नच अपना answer उड़कू शक्तो सब्पोस अपरेला चूज दे एनी करेक्ट तू answers आशे इस कही छोटी चोटी चोटी ट्रीक सेथ जर ते तुम्हाला त्रिक्स पाई जास तिल तर तुम्ही ते तेही कमेंट शेशिर मदे ला मी तेज़ ट्रिक्स तुम्हाला विगर शिक्वाला रेडिया है तर तान टी ट्रिक्स तुम्हाला यूसफुल होना रहा है scholarship मदे ओके तर यह बगुन गया अपन बगया next question ओके स्ट्राइब तर बगुई आपना next fifth one question काया है if 169 into 81 equal to 13689 then the square root of 166.89 is what तर अल्रेडी बगाईत स्क्वार रूट काड़ेची अपना गर्राजस नहीं है करण का इतो अल्रेडी हैचा multiplication मज़ेचा answer तेनी दिलेलाचा है मनज़ेचा answer किते यह ना रहा है equal to बरोबर और यह decimal कुटे यह ना रहा है एक एक नमबर सोड़ू करण अल्रेडी तेनी तेस दिलेलाचा है अपनेलाचा इतो easy होना रहा है square root काड़ेला करण इतो answer काड़ों नहीं काड़ू शक्तो अगेन तेज़ परण तेनी अल्रेडी इतो मनज़े answer अल्रेडी दिलेलाचा है फक्त अपनेलाचा decimal point से बगायाचा है 16.9 अपना सही करो शक्तो का अंड्रेड गेतले मी करण दो नी चे decimal point मी काड़ू टाक्ले करण अपनेलाचा कालकुलेशन लाचा इजी होना अथा 16.9 से स्कोई रूड किती आही 13 इंटू 9 अपन 10 100 से स्कोई रूड रूड 10 तो किती आना रहे 9 तेज़ 27 117 इज आंसर अपन 10 खाली 10 अचले मुड आपन काय करतू 1 नमबर सुरूँ डेसिमल जोतू 11.7 इजी क्यालकुलेशन होता आंसर अल्रेडी गिवन होता फक्त आपलेले डेसिमल पॉइंट कुटे है ते आनि तेज स्कोई रूड काड़ेचा होता तरे बगुन गया? इजी कोईशन होता आपन बगया, नेक्स कोईशन तर बगया आपले, नेक्स कोईशन इजी कोईशन होता प्लस 12 अगें स्कोईर रूट 24 प्लस 12 स्कोईर रूट अफ्टी सिक्स आंसर इजी कोईशन होता वक्त तुमारा वैल्यू काड़ेचा होता ने वन तू टू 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 जर तुमारा स्कोईर प्लपर लिए लिए असेल तुमारा स्कोईर तुमारा वैल्यू काड़ेचा होता तुमारा अनसर आलेला है 6 तुरे बगुन क्या? आपन बगएं, next question तुरे बगुन तुमारा नेक्स कोईशन काया है यही simple question है फक्त अप्लेला values काड़ेचा है P चा value दिलेला है 39 प्लस square root of 625 upon 4 then square root of P P चा value काड़ेचा है यही स्क्वेर रूट काड़ेचा है खुब easy question आहे 39 प्लस square root of 625 is what? 25 upon 4 तुर किती याना राहें आंसर? 64 upon 4 डिवाईड कर्या 4 1 जा 4 6 जा 16 तुर P चा value किती याली? 16 आपने ला काय काड़ेचा है? root P then therefore root P equal to square root of 64 is what? sorry square root of 16 not 64 P चा value 16 आले लिया है square root of 16 is what? 4 4 is the right answer तुर option काया है आपना 1 first option आहे 2 second आहे 4 third आहे 8 4 आहे 16 तर कुटलो option करेक्ट आपना second one is the right answer हे ही easy question आता तर आहे बगुन गया तर आहे बगुन गया तर बगुन आहे आपने next one question काया है मंजे आपने आपने ला गनीजन होना नही यह अठा तीन नंबर सुड़ून डेसिमल मंजे खाली कि यह नार 1000 घरबर इता ही तीन नमबर सोड़ू नाहे मनझे खाली एना 1,000 तर काया होते हैं इता क्रॉस मल्टिप्लाइ होना रहे 1000,000, कट होते हैं तर रहता हैं 46656 अपान 1728 है जा क्यूब रूट काड़ हैं तर next काया करतो आपन बगाओ 46656 क्यूब रूट काड़ू शक्तों ते ही इजी होते है बट तेच्या हो जी अल्रेडी ते निया प्रिता वाल्यू दिलेला है तरह पंटेज पूट करोगा डारेक्ली 27 इंटू 1728 1728 1728 कट होते है तरह अप्रेला काड़ू लगते है फक्त क्यूब रूट ओफ 27 का ये ना रहा है आंसर 3 तरह एला सिंप्लिफिकेशन किती करू शक्तों ते आपले हातता है तुम्ही तरह लेंदी प्रोसेस करत बसला तेजा क्यूब रूट काड़ बसला दो निंचे क्यूब कड़ूं तेजा परद डिवाइड करत बसला तरह अप्रेला वेल जाना रहे तरह तुम्ही जे उड़ा सिंपल तुम्हाल करता है तो उड़ा सिंपल क्याकुलेशन कराइचा मनजा अपले टाइम सेव होना रहे तरह ऑप्शन कुटला करेक्ट है अपले ऑप्शन 4 इस दर तर स्टुडेंट सपल 8.3 कंप्लीट जले लां है तरह हैचात काही कवेरी जास्तील तरह तुम्हीं कमेंट सेशन मदे लिऊं पटवां और टेलीग्राम ग्रूपला जॉइन हुँआ जेले करूं तुम्ही आजुन तुम्ही एक्स्ट्राजर काही क्वेरी जास्तील तर मीं तित्त तुम्हाला solve करूंट तिजा answer देतास्ते आनि daily एक mcqs तुम्हाला तित्त मिलातास्ते तर तुम्हे टलीगराम गुरुक लाही join हूँआ जेने करूँँ तुम्हे तुम्हे इन्फोर्मेशन नवीन updates मिलात थातील अणि हे वीडियोद दर तुमाला नक्की आवड लासेल तर तुमचा फ्रेंड सरकल मदे ही शेर करा तेनना ही स्कॉलर्शिप साथी हेल्प हुदे अणि डिस्क्रिप्शन मदे एक सैंपल मौक टेस्ट आहे तेही सॉल्व करून बगा अणि तरचा बद्धर अजुन डिटेल इंफोर्मेशन पहे जाए सेल्व तर तुमाला कॉंट्रेक्ट नमबर दिस्ते तित्तर तुम्हीं कॉंट्रेक्ट करून विचारो शकता तर असस प्रेक्टिस करत रहावा कीप प्रेक्टिस थाइंक यू